एकदम क्रंची क्रंची spring roll अब बनाए घर पे ही। चाइनीज़ खाना ऐसा होता है जिसमें मसाले बहुत कम ही पड़ते हैं, लेकिन वो बहुत ही टेस्टी लगता है और सबको बहुत ही पसंद आता है। अगर आपको चाइनीज़ में स्टार्टर चाहिए तो spring roll बेस्ट है। तो मैं आपके लिए लेके आ गई हूँ spring roll की बहुत ही ईजी और टेस्टी रेसिपी से बनाना बहुत ही ईजी और मार्केट में तो ये बहुत ही महँगा मिलता है और मुझे बहुत पसंद है तो मैं घर पे ही बना लेती हूँ। Hello everyone, welcome back to my channel Justanotherfoodiegirl. तो चलिए चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो spring roll बनाने के लिए हमें सबसे पहले spring roll की शीट बनानी होगी, जो बहुत लोगों को लगता है कि अरे बहुत ही डिफिकल्ट है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले ले लिया है आधा कप मैदा। मैं अभी यहाँ पे liquid dough वाला शीट बनाने वाली हूँ। मैं आपके साथ बहुत ही जल्दी जो बेल के बनाते हैं ना वो भी शेयर करूंगी। ये liquid dough वाला ईजी होता है, इसमें हमें बेलने और गूंथने का झंझट नहीं होता है, इसलिए मैं पहले ये बता रही हूँ। अब हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल चुटकी भर नमक डाला है, क्योंकि अभी हम स्टफिंग में भी नमक डालेंगे। आधी छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो आप यहाँ पे किसी भी वेजिटेबल ऑयल या रिफाइंड ऑयल का ही यूज़ करें, आप यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का यूज़ ना करें। और अभी हम इसी के साथ डाल देंगे आधा कप पानी। तो हमें इसमें पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है। पहले हम यहाँ पे आधा कप पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमारा बैटर बहुत ही थिक है और हमें लिक्विड बैटर चाहिए, तो यहाँ पे मैंने वन बाई फोर्थ कप पानी और डाल दिया है। तो आधे कप मैदे के लिए आपको यहाँ पे total three by fourth cup पानी लगेगा। तो अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो बैटर है वो कितना रनिंग है। अभी हम इसे ढक के 20 मिनट के लिए रख देंगे। चलिए जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है हम स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़ा चम्मच स्प्रिंग ओनियन का हरा वाला पार्ट, आधा छोटा चम्मच वाइट पार्ट, ये ऑप्शनल है। इसी के साथ यहाँ पे लेना है वन बाई फोर्थ कप प्याज, वन बाई फोर्थ कप हरी शिमला मिर्च, वन बाई फोर्थ कप गाजर और यहाँ पे ये है वन बाई थर्ड कप बंद गोभी। और इसी के साथ यहाँ पे एक छोटी चम्मच लहसुन जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। तो सब्जियां यहाँ पे आप अपनी पसंद की ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले पैन या कढ़ाई कुछ भी ले लो और उसे अच्छे से गर्म कर लो। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच कुकिंग ऑयल। फ्लेम को भी यहाँ पे हमें मीडियम रखना और सबसे पहले हम इसमें लहसुन डाल देंगे और इसे कुछ सेकंड्स के लिए सौटे कर लेंगे। अब हम यहाँ पे प्याज डाल देंगे और प्याज को यहाँ पे हमें एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे हरी शिमला मिर्च, गाजर और बंद गोभी और सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फ्लेम को हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे सभी सब्जियों को अच्छे से दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। सब्जियों को कुक करते हुए यहाँ पे मुझे दो मिनट हो चुके हैं। तो अभी मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया और अभी हम इसमें डाल देंगे वन बाई फोर छोटी चम्मच red chilli sauce, one by four छोटी चम्मच soya sauce, one by four छोटी चम्मच ग्रीन चिली सॉस और इसी के साथ हमें यहाँ पे डाल देना है एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप। तो सब्जी को मैंने यहाँ पे दो मिनट ही भूना था क्योंकि इसमें जो सब्जी है उसकी क्रंचीनेस बनी रहनी चाहिए। अभी सभी चीजों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैं यहाँ पे डाल दूंगी थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। सॉसेज में भी नमक होते हैं तो नमक उसी के अकॉर्डिंग डालें। फिर हम यहाँ पे डाल देंगे वन बाई एट छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और फ्लेम को हाई कर देंगे और सभी चीजों को एक मिनट के लिए मिक्स करते हुए हाई फ्लेम पे अच्छे से कुक कर लेंगे। यहाँ पे हमारा एक मिनट हो चुका है तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें जो हमारा हरा स्प्रिंग ओनियन वाला पार्ट है ना वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। चलिए यहाँ पे बैटर को भी रेस्ट करते हुए बीस मिनट हो चुके हैं तो हम इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इस तरीके का मैंने यहाँ पे एक सर्विंग स्पून ले लिया। अभी हमें यहाँ पे चेक करना है कि हमारा जो बैटर है वो परफेक्ट है या नहीं। तो हमें क्या करना है कि सर्विंग स्पून का जो पीछे वाला पार्ट है उस पर बैटर को अच्छे से लगा देना, उसके बाद उसको उंगली से इस तरीके से डिवाइड करना है। आप देख रहे हो कि ये फैल नहीं रहा है, इसका मतलब हमारा जो बैटर है वो बिल्कुल परफेक्ट है शीट बनाने के लिए। अभी हम यहाँ पे अपने बैटर को छान के एक दूसरे बर्तन में रख लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो। हमें जो शीट बनानी है उसके लिए जो हमारा बैटर है वो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, उसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट टिप, हमारी जो शीट है वो तभी बनेगी जब हमारा जो पैन या तवा है वो नॉन हीटेड होगा। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले पैन को गैस पर रख देना है, उसके बाद गैस का फ्लेम ऑन करना है और उसे लो रखना है और यहाँ पे अपना बैटर डाल देना और इसे अच्छे से फैला लेना है। और जो भी एक्स्ट्रा बैटर है हम उसे इस तरीके से वापस से जो हमारा बैटर वाला बाउल है उसमें डाल देंगे। अभी फ्लेम को हमें यहाँ पे लो मीडियम रखना है और आप देखो कि ये बिल्कुल अच्छे से आपको एक से दो मिनट ही लगेंगे और ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो जाएगा। मैं आपको आगे दिखाऊँगी कि हमारा जो तवा या पैन हम जिस पे भी शीट बना रहे हैं वो गर्म क्यों नहीं होना चाहिए, वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। तो आप ये देखो हमारा जो शीट है वो बिल्कुल अच्छे से कुक हो रहा है। और ये जो शीट होती है ना, इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हो, इसे आप किसी भी एयर टाइट प्लास्टिक बैग या कंटेनर में डाल के रख सकते हो फ्रिज में। ये ख़राब नहीं होती है, इसकी सेल्फ लाइफ छः से सात दिन होती है और बैटर में विनेगर डाल दोगे तो फिर इसकी सेल्फ लाइफ सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अब आप ये देख सकते हो कि हमारा कुक हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे कि फ्लेम को हाई कर देंगे और पैन को चारों तरफ से घुमाते हुए अच्छे से इसे कुक कर लेंगे अपनी शीट को। आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी शीट बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हमें इसे इस तरीके से निकाल लेना है। ये बहुत ही ईजिली निकल जाती है, बस ये शीट थोड़ी पतली है ना, तो आप ध्यान रखें इसे बिल्कुल हल्के हाथों से बिल्कुल आराम से इस तरीके से निकालें। आप ऐसा कर सकते हैं कि दो तवा या दो पैन ले ले और एक पैन जैसे अभी ये गर्म है तो हमें इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रखना पड़ेगा, फिर आप दूसरा नॉन हीटेड वाला डाल दें और उस पर अपनी दूसरी शीट बना लें। अभी आप यहाँ पे कोई भी प्लेट या फिर कोई भी बोर्ड ले ले और उस पर थोड़ा सा जो हमारा मैदा है ना वो स्प्रिंकल कर दे और उसके ऊपर अपनी शीट डाल दे। ये आप देखो हमारी शीट कितनी अच्छी रेडी हुई है, एकदम ट्रांसपेरेंट है, एकदम पतली है। तो चलिए अभी तो हमारा पैन गर्म है तो मैं आपको ये तवा पे भी बना के दिखा देती हूँ, क्योंकि अभी हमारा पैन गर्म है तो हम तो उस पर दूसरी शीट नहीं बना सकते। तो सेम प्रोसेस, ये जो तवा है ये नॉन हीटेड है, यहाँ पे मैंने अभी गैस का फ्लेम लो किया है और यहाँ पे अपना बैटर डाल दिया है और इसके ऊपर हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। चलिए अभी जो ये एक्स्ट्रा बैटर है हम इसे वापस से अपना जो बाउल है बैटर वाला उसमें पोर कर देते हैं। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे लो मीडियम ही रखना है और इसे अच्छे से कुक कर लेना है। आप ध्यान रखिए कि जब भी आप शीट बना रहे हैं ना ये लिक्विड वाली, तो आप कोई भी नॉन स्टिक पैन या तवा का ही यूज़ करें। तो यहाँ पे हमारी दूसरी शीट भी बन के रेडी है, तो हम इसे भी बिल्कुल हल्के हाथों से सेम प्रोसेस से निकाल लेंगे। आप देख सकते हो ये भी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट बन के रेडी हुई है। अभी हमने तुरंत तवे पे अपने spring roll की शीट बनाई थी और हमारा तवा गर्म है, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि किसी भी गर्म बर्तन पे क्यों नहीं बनाना। अभी देखो आप, मैंने बैटर डाला, ये बिल्कुल अच्छे से नहीं फैला, ये बिल्कुल थिक हो गया। मैं अभी आपको इसको कुक करके भी दिखाती हूँ। कुक होने के बाद भी ये अच्छे से नहीं निकलेगा और मतलब जो spring roll की शीट जैसी होती है वैसी नहीं बनेगी। ये देखो आप, आपकी शीट ऐसी हो जाएगी। इसीलिए कभी भी गर्म बर्तन पे spring roll की शीट ना बनाए। ये कितना अजीब बना है देख रहे हो ना। तो चलिए यहाँ पे हमारी सारी शीट बन के रेडी है। तो आप जब भी एक शीट के ऊपर दूसरी शीट डालें तो उसके ऊपर मैदे को ज़रूर स्प्रिंकल कर दें।
ये हमारी यहाँ पे तीन spring roll की शीट बन के रेडी है, आप देख सकते हैं। बाकी एक तो हमने ख़राब कर दी थी तो इतनी बैटर में आपकी टोटल चार spring roll की शीट बन जाएगी। और मैं तो जनरली क्या करती हूँ ना कि शीट बना के रख लेती हूँ और फिर जब बनाना होता है spring roll तो फटाफट बन जाती है, ऐसे बहुत ही टाइम लगता है ना। अभी हम यहाँ पे spring roll को चिपकाने के लिए एक बैटर बनाएँगे थिक सा, जिससे कि हमारी जो spring roll है वो खुले नहीं। तो अभी हम यहाँ पे ले लेंगे डेढ़ छोटे चम्मच मैदा और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के बराबर पानी। मतलब पानी आप अपने अकॉर्डिंग डालें। अभी पहले मैंने एक चम्मच डाला है, फिर थोड़ा सा पानी और डाला है और इसका जो बैटर ये एकदम थिक होना चाहिए। तो आप एक साथ सारा पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा जो ये गम जो हमने बना के रेडी किया है, ये देखो आप, इसकी थिकनेस ऐसी होनी चाहिए। अभी यहाँ पे मैंने एक बोर्ड ले लिया है। अभी हम क्या करेंगे कि अपने spring roll को रेडी करेंगे फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे एक शीट को इसके ऊपर डाल दे, आप चाहो तो कोई प्लेट भी ले सकते हो। उसके बाद जो हमने बैटर बना के रखा था हम उसे इसके चारों ओर लगा देंगे। तो बैटर को अच्छे क्वांटिटी में लगाएँ तभी जो हमारी spring roll है वो खुलेगी नहीं और ये जो है ये कच्चा नहीं रहेगा। जब हम अपनी spring roll को फ्राई करेंगे तो ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा और ये मैदा है तो ये ईटेबल है। तो चलिए अभी हम यहाँ पे अपनी स्टफिंग डाल देंगे। तो स्टफिंग को इस तरीके से हॉरिजेंटली डाल देना है। अब हम यहाँ पे spring roll को फोल्ड कर लेंगे। तो पहले हमें इस तरीके से हॉरिजेंटली फोल्ड करना है, फिर उसके बाद जो हमारा साइड वाला पार्ट है उसे इसके ऊपर चिपका देना है और इसके ऊपर वापस से बैटर बिल्कुल अच्छे से लगा देना है और इसे फोल्ड कर लेना है। ये जो spring roll है ये टेस्ट में बिल्कुल मार्केट की तरह लगता है। आपके घर में कोई पार्टी है या फिर कोई फंक्शन है या फिर आपके फ्रेंड्स आने वाले हैं, गेस्ट आने वाले हैं, तो आप शीट पहले से बना के रख लो या फिर आप इसको इस तरीके से भी छः से सात घंटे पहले बना के रख सकते हो। आपके घर पे गेस्ट आ जाए तो आप उसे अच्छे से फ्राई कर लो। तो यहाँ पे मेरी एक spring roll बन के रेडी है। तो हम इसी सेम तरीके से अपनी सारी spring roll बना के रेडी कर लेंगे। यहाँ पे हमारी spring roll रेडी है। तो चलिए हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने पहले ही ऑयल को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तो ये जो ऑयल है ये मैंने मीडियम फ्लेम पे गर्म किया है, ये मीडियम हॉट ऑयल है। अभी हम इसमें क्या करेंगे कि अपनी spring roll को डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है। आप हाई फ्लेम पे फ्राई ना करें, नहीं तो ये ऊपर से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, मतलब इसका कलर आ जाएगा और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा और लो फ्लेम पे ये ऑयल बहुत पी लेगा। तो हमें इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से दोनों साइड से ब्राउन होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखो आप, हमारी जो spring roll है वो एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम इसे दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको फ्राई करने में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि जो शीट हमने बनाई है वो बिल्कुल पतली है, तो आपको इसको फ्राई करने में भी तीन से चार मिनट ही लगेंगे और, और इसे हमें अलट पलट करके दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से सेक लेना है। चलिए हमारा spring roll यहाँ पे दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से सेक के रेडी है। तो अभी मैं इसे एक टिश्यू पेपर में निकाल ले रही हूँ। आप चाहो तो इसे किचन टॉवल या फिर नॉर्मल प्लेट में भी निकाल सकते हो। यहाँ पे हमारी सारी spring roll बिल्कुल अच्छे से फ्राई होकर रेडी है। तो चलिए चलते हैं, अभी हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं या फिर जैसे रेस्टोरेंट में मिलता है ना इसे पीसेस में कट करके, वैसे तो मैं तो वैसे ही सर्व करने वाली हूँ। तो अभी हमें इस तरीके से इसे पीसेस में कट कर लेना है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे छोटे पीसेस में कट करना चाहते हो या फिर बड़े पीसेस में कट करना चाहते हो। सेम प्रोसेस से हम यहाँ पे सारे spring roll को कट कर लेंगे। आपने देखा ना इसे बनाना कितना ही ईजी है और अगर आप शीट पहले बना के रेडी कर लेते हो तब तो और भी ईजी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपको कैसी लगी।
बेल आइकन पे भी क्लिक कर दे ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन चला जाए। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे फिर एक इसी तरह की ईजी और मज़ेदार रेसिपी के साथ। और तब तक के लिए tata, bye bye, take care, see you in my next video.